भूपेंद्र, इसमें एक बड़ा सवाल इस बात को लेकर है, जब सुप्रीम कोर्ट ने माफ करेगा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट उनको तब अरेस्ट किया जब दिल्ली हाई कोर्ट में उनको एक तरीके से रिलीफ नहीं मिला, और दिल्ली हाई कोर्ट में जब ये कहा कि भाई आप ईडी के पास क्या आपके पास सबूत है या नहीं सबूत है, तो उन्होंने कहा प्राइवेटली आपको सबूत दिखाते हैं। ईडी ने प्राइवेटली उनको सबूत दिखाया, उसके बाद लौटकर ईडी हाई कोर्ट ने आ, उनको जो गिरफ्तारी से जो रोक मिलनी चाहिए थी, गिरफ्तारी जो रोक लगनी चाहिए थी, उससे मना कर दिया। उसके दो घंटे के बाद उनको गिरफ्तार कर लिया। अब दूसरी बार ऐसा हो रहा है कि हाई कोर्ट ही दरअसल प्राइमा फेसाई कह रही है कि आप कहीं ना कहीं इसमें आपका इन्वॉल्वमेंट है। तो जो पॉलिटिकल आर्गुमेंट अभी तक खड़ा हो रहा था कि हमको फंसाया गया है या हमारे साथ बहुत नाइंसाफी की जा रही है, वो आर्गुमेंट क्या आप खड़ा हो पाएगा?
जी, बहुत बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है आशुतोष कि कि वो आर्ग्यूमेंट बनाया जाए कि कि आप एकदम एकदम आप पाक साफ हैं, ये कहना आज की डेट में शायद arvind kejriwal के लिए शायद थोड़ा मुश्किल है।
भूपेंद्र।
मेरे सामने देखिए दो यक्ष प्रश्न उठते हैं। एक ये कि क्या arvind kejriwal आज के कोर्ट की टिप्पणी के बाद अगर वो ये कहने में सक्षम नहीं है क्या उन्हें बतौर मुख्यमंत्री बने रहना चाहिए, क्या अगर वो मुख्यमंत्री बने रहते हैं तो क्या दिल्ली की सरकार क्या कैरी कर सकती है? क्या क्या ये एक फिट केस नहीं है? बता दूं आपको कि पिछले चालीस घंटों में दिल्ली के राज्यपाल की ओर से दो चिट्ठियां ऑलरेडी गृह मंत्रालय को, जहां पर यह कहा जा रहा है कि भाई हम दिल्ली मंत्रियों को हम बुला रहे हैं और ये मंत्री हमारे पास किसी न किसी कारणवश आ नहीं रहे हैं, वो बहानेबाजी कर रहे हैं। मुझको जो जानकारी प्राप्त हो रही है आशुतोष, वो दो स्तर पे है। एक ये कि एक सीरियस मूव अब किया जाएगा। arvind kejriwal चाहते हैं कि वो रिजाइन ना करें, वो jail में अगर उनको रहना है, और मुझको लगा उनको समझ में आ रही है बात कि बेल मिलना, देखिए आज की टिप्पणी के बाद वो ठीक है कि ये कोई बेल की एप्लीकेशन नहीं थी। आ, मुझको ये भी बताया जा रहा है कि कल सुबह तक शायद एक एक स्पेशल लीव पिटिशन भी एक मूव करी जा रही है सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन जिस प्रकार से जो कोर्ट का आज सख्त रवैया था और ये कहना कि ना सिर्फ आप खुद स्वयं आप इसमें इन्वॉल्व हैं प्रथम दृष्टया जैसा कह रहे थे, लेकिन आप as convener of Aam Aadmi Party भी आप इसमें इन्वॉल्व हैं, मुझको लगता है बहुत दूरगामी एक ये बात कही आज कोर्ट ने। क्योंकि ध्यान रही जब जस्टिस संजीव खन्ना ने जब मनीष सिसोदिया के केस में जब उन्होंने कहा था, ये उनकी के लफ्जों से आया था कि आप भाई एक पूरी पार्टी को आप जिम्मेदार क्यों नहीं मानते, तो क्या अगर arvind kejriwal मान लीजिए मुख्यमंत्री बने रहते हैं और वो इस पे अडिग रहते हैं कि वो jail से सरकार चलाएंगे, तो क्या ये नहीं कि पूरी की पूरी पार्टी ही अपने आप को एक आरोपी के रूप में वो वो अपने आप को देखने लगे, ऐसी स्थिति में क्या होगा? मुझको जो बताया जा रहा है वो ये बताया जा रहा है कि इस बात के बिल्कुल आ, काफी इसकी संभावना है कि दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगना कोई बहुत दूर नहीं है अगर arvind kejriwal अपने रवैये पे अडिग रहते हैं।
आ, बिल्कुल आप जो बात कह रहे हैं इसकी आशंका बहुत बड़ी है। आ, क्या आपको लगता है कि आम आदमी पार्टी कोई दूसरा फैसला कर सकती है? वो अपना कोई नया नेता चुन सकती है? आज के फैसले के बाद arvind kejriwal इस बात को रियलाइज कर लें कि अब शायद लंबे समय तक वो जेल से बाहर नहीं आ पाएंगे, लिहाजा सरकार कम से कम बचा लिया जाए। आपके क्या कोई जानकारी ऐसी ऐसी है आपके पास भूपेंद्र, या आपका एनालिसिस क्या कहता है?
बहुत मुश्किल है आशुतोष, बहुत मुश्किल है। मैं आज दिन भर मैं केंद्र सरकार के आला नेताओं से और आम आदमी पार्टी में भी कुछ वरिष्ठ सूत्रों से मेरी जो लगातार जो बातचीत चल रही है, राष्ट्र जो राज्यपाल के यहाँ है वहां भी हमारी जो बातचीत चल रही है, एक बात स्पष्ट है, arvind kejriwal अपने पद से इस्तीफा नहीं देने वाले। जो आम आदमी पार्टी की जो स्ट्रेटेजी जो मुझको समझ में आ रही है वो ये समझ में आ रही है कि उनका ये दावा है कि अगर आप चाहते हैं, अगर आपका ये मानना है कि हम आरोपी हैं, तो आप ये करें कि आप हमें बर्खास्त कर दें। आम आदमी पार्टी की अपनी कैलकुलेशन में अभी एक वक्ता जो बात कह रहे थे कि भाई arvind kejriwal की फोटो लगा के कहा जा रहा है कि जेल का जवाब वोट से दो, आप देखेंगे कि किस प्रकार से सुनीता Kejriwal जी जब शुरू में उन्होंने कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की तो पहले अंबेडकर और आजाद थे, फिर बीच में arvind kejriwal आ गए। अब आप देखें कि जहां भी आम आदमी पार्टी का कोई भी प्रवक्ता जा रहा है, जो जो बैकड्रॉप है वो arvind kejriwal सलाखों के पीछे है, वो वो हो गया है। तो Kejriwal जी तो बड़े स्पष्ट हैं इस बात को लेकर कि वो किसी भी सूरत में इस्तीफा नहीं देने वाले। जब इस्तीफा नहीं देना तो दूसरे नेता की तो बात ही नहीं होती। आम आदमी पार्टी की ओर से जो उनकी स्ट्रेटजी है वो ये है कि केंद्र सरकार या तो राष्ट्रपति शासन लगाए, केंद्र सरकार या तो दिल्ली सरकार के भाई मंत्रियों को बर्खास्त कर दे, या केंद्र सरकार या गृह मंत्रालय टिप्पणी करे कि सरकार आप जेल से नहीं चला सकते, तो या तो आप अपना कोई अलग नेता चुनिए, और फिर भी अगर नेता नहीं चुना जाता है तो फिर गृह मंत्रालय बिल्कुल किसी न किसी प्रकार की सिफारिश करने के लिए शायद बाध्य हो जाएगा। Kejriwal टीम का मुझको लगता है कि ये स्ट्रेटेजी है कि केंद्र सरकार को बाध्य किया जाए कि हम अपनी जगह से नहीं हटने वाले, आप अगर हमको हटाना चाहते हैं आप पहला मूव करिए।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।